Myself, Dr. Anjali Phatak. I am the Director of Nutripulse and Senior Clinical Nutritionist, Jaipur.
Friends, आज हम बात करेंगे ऐसे फूड्स के बारे में जो कि बॉडी में ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाने में सहायता करते हैं। जैसे आयरन रिच फूड्स, उसमें आपको लेनी है हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक, बथुआ, मेथी, पुदीना, धनिया। उसके अलावा ब्रोकली, तुरई, टिंडा, कद्दू, ये सब चीज़ें भी आप अपने डाइट में शामिल करें। उसके अलावा flaxseed, pumpkin seeds, walnut, almond, beans, जितनी भी प्रकार की फलियां हैं वो स्पेशली आपके डाइट में रहनी चाहिए। उसके अलावा दालें, अंकुरित अंडे, मछली, चिया सीड्स, खजूर, इन सबको आप अपने डाइट के अंदर शामिल करें। कुछ एल्कलाइन फूड्स जैसे कि नींबू, आम, तरबूज, इनको अपने डाइट में शामिल करें। विटामिन सी से रिलेटेड जो खट्टे फल हैं जैसे कि आंवला हो गया, पाइनएप्पल है, पपाया है, उनको अपने डाइट में शामिल करें। एंटीऑक्सीडेंट्स भी आपके ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाने में सहायता करते हैं, तो एवोकेडो, बेरीज, पका हुआ केला, उसके अलावा गाजर, लहसुन, खजूर, इन सभी चीज़ों को आप अपने डाइट के अंदर यदि शामिल करते हैं तो बॉडी में ऑक्सीजन का लेवल बढ़ेगा। उसी के साथ साथ लंग्स की कैपेसिटी को भी ये स्ट्रॉन्ग करने में या उसकी कैपेसिटी को भी बढ़ाने के लिए ये सभी जो फूड ग्रुप्स हैं वो बहुत सहायता करते हैं। इनको आप अपने डाइट के अंदर शामिल करें। साथ ही साथ आपके डेली जो डाइट शेड्यूल है उसके अंदर three to four litre water intake आपका होना चाहिए, क्योंकि हमारी जो बॉडी है वो सेवेंटी परसेंट वाटर कंटेंट से बनी हुई है और जितना आप पानी पिएंगे बॉडी उतनी हाइड्रेट रहेगी, बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की सप्लाई उतनी ही ज़्यादा रहेगी। साथ ही साथ दिन भर में आप दो से तीन बार प्राणायाम भी कर सकते हैं, जैसे भस्त्रिका प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम, कपालभाति, उज्जयी और साथ में कुछ डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज यदि आप करते हैं तो ऑक्सीजन का सप्लाई बॉडी में बहुत अच्छा रहेगा। और लास्ट में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लाफिंग, हम कहते हैं ना laughing is the best medicine, तो आपको जितना आप हंसेंगे, मुस्कुराएंगे, उतना स्ट्रेस रिलीफ रहेंगे और जितना तेज़ आप हंसेंगे आपके लंग्स के एक्सरसाइजेज होंगी और उसके कारण जब लंग्स का एक्सरसाइज होगा तो ऑक्सीजन का जो है प्रवाह बॉडी के अंदर, बॉडी के सभी अंगों के अंदर बढ़ेगा। इसलिए आपको लाफिंग एक्सरसाइजेस को भी अपने डेली रेगुलर शेड्यूल के अंदर शामिल करना चाहिए।